एक करनल अपने जुनियर के वाइफ के साथ बैर में बढ़ जाता है और उसे अपसेस्ट हो जाता है इसके बात क्या होता है यह आज की मूवी में हम समझेंगे आज की मूवी है अपसेस्ट यह एक कोरियन मूवी है बुछली explanation स्टार्ट करते है इस मुवी का चो टाइम पिरेड है ये 1969 का है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मिल्टरी का सेलिब्रेशन चल रहा होता है यहाँ पर करनल किम भी होता है ये एक वार हिरो होता है इसने जंग में बहुत अच्छा वर्क किया होता है आज इसका इस सेलिब्रेशन चल रहा होता है इसका जो सीनियर होता है इसे बहुत सारे दारू बिला देता है यह जो है यह हमारा में क्यारिक्टर है इसका नाम कीम है कीम को इस सेलिब्रेशन में ज्यादा इंटरेस्ट नहीं होता वहाँ से बहर आजाता है बहर आकर अकिला ही बेठा हुआ होता है वहाँ को जो सके junior साते है यह आपस में बाती करने लग जाते है यह कहते हैं किम का जो father in law है यही इसका senior है यह हमेशाय उसकी तारिफी करता रहता है दूसरा कहता है कि ऐसा नहीं है वो सच में एक war hero है फिर दूसरा उसे कहता है कि मैंने किम के बारे में कुछ सुना है किम के बारे में कुछ rumors होती है यह सब किम सुन रहा होता है अब next scene में किम उसके office में में दिखाये गया है वहाँ वह एक नए officer whojin आया होता है उसकी अभी-भी बदली होती है किम का कलिक कहता है कि कमांडर के नीचे था पर यह कभी भी सब करने के लिए नहीं गया था कमांडर के सब काम वोjin करकर देता था इसलिए वोjin को कभी भी war में नहीं भेजा गया था वोjin के किस से किम को उसका कलिक सुनाता है वुजीन जो होता है, यह किम का बहुत बड़ा फैन होता है किम ने वार में जो सब किया होता है, इसके चर्चे दूर दूर तक होते है किम ने भी यह सुने होते है, और इसका बहुत बड़ा फैन बन चुका होता है किम जब इसके file review कर रहा होता है तो इससे बुचता है कि तुमारी wife का नाम इस तरह से कैसे है बुजिन कहता है कि वो चाइनेज है इसलिए ही ये है बुजिन की wife की bird date और किम की bird date ये दोनों same होती है इसलिए ये भी वो point कर कर देता है इसके बाद हमें किम का घर दिखाया जाता है इसकी वाइफ और वो यह दोनों डिनर कर रहे होते है इसकी वाइफ यहाँ बात कर रहे होती है लेकिस इस तरह से वो और उसकी फ्रेंड्स सब काम अब करने वाली है किम की वाइफ और उसके जो फ्रेंड्स होती है यह NGO के लिए काम करती है इसके बाद रात में हमें दिखता है कि दोनों intimate हो जाते है यह दोनों baby के लिए try कर रहे होते है पर इन्हें हो नहीं रहा होता रात में फिर यह बात करने लग जाते है तो किम की wife इससे कहती है कि हमारी एहाँ और एक neighbor आये है ये वुजीन और उसके wife ही होती है किम की wife का नाम ली सुक है तो ली सुक बोलती है कि यहाँ जो neighbor आया है उन्हें भी बच्चा नहीं है यहाँ की जो wife है वो Chinese है ली सुक कहती है कि उन्हें भी बच्चे नहीं है इसलिए मुझे उनसे बात करनी का मन करता है ली सुक के सब friends को बच्चे और इसे बच्चे नहीं है तो यह अच्छे से उनसे बात नहीं कर भाती है उसे लगता है कि वो वुजीन और उसकी जो wife है इसे वो अच्छा connect कर पाएगी ली सुक ने कीम को बोला होता है कि वुजीन की जो wife है यह birds बालती है किम को रात में जब नीन नहीं आ रही होती तो यह चलने लग जाता है चलते चलते उजीन की घर पर आ जाता है या जो भी सब बर्ड्स है इन्हें हो देखता है वो सिगरेट पीरा होता है तो यह धुआ वो बर्ड्स पर छोड़ता है यहां फिर हूजिन की वाइफ आजाती है इसका नाम जौंग होता है जौंग को भी नीन नहीं आ रहे होती जौंग कीम से बोलती है कि ऐसा मत करो उन्हें अच्छा नहीं लगता वो से पुछते है कि क्या तुम बर्ट को हेट करते हो किम कहता है कि नहीं, मैं सिर्फ उनका मजा लेना चाहता था ये कहती कि तो फिर ठीक है ये इसे बुछती है, क्या तुम आसपासी रहते हो ये कहता है कि हाँ, और इसके बाद ये अपने घर में चले जाती है नेकसिन में किम हमें डॉक्टर के पास आया हुआ दिखता है उसे mental illness होता है और इसके लिए गोलिया विगरा लेता है यह डॉक्टर को बोलता है किसी को भी इस चीज़ के बारे में पता नहीं चलना चाहिए मुवे के फर्स्ट में हमें दो लोग दिखाए गए थे जो किम के बारे में बात कर रहे थे वो कह रहे थे किम के बारे में मुझे कुछ पता है तो यही वो चीज़ होती है किम इसके बारे में बहुत ही insecure होता है किम वार में था, बहुत सारे लोगों को उसे मारना पड़ा था, इसी वज़े से वो डिस्टब हो चुका है अब नेकसिन में हम दिखता है कि ली सुक एक होस्पिटल में आई है, वहाँ कुछ काम कर रही है किम को भी उसने यहाँ बुला होता है, वार में जो जख्मी हो चुके है, इन्हें मोटिवेट करने के लिए किम यहाँ आय हो होता है यहां ली सुक ने जौंग को invite किया होता है जौंग से ली सुक बात करने लग जाती है और उसे पूछती है कि तुमें क्यों बच्चा नहीं है ली सुक के दी के विषया कुछ भी नहीं है हमने सिर्फ try ही नहीं किया है जब लिसुक एक patient के पास बेटी हुए होती है तो patient उसे पास बुलाता है पीलो के नीचे से एक चाकू निकलता है उसे मारने वाला होता है तब ये जॉंग उसे हटा देती है इसके हाथ में जॉंग आ जाती है और जॉंग पर वो चाकू लगाता है इसको लगता है कि अभी भी वार में है और जो हस्पिटल है इसके एनिमीस का है किम उसके पास आता है और उस पर गन रखता है उसे कहता है कि इसे जाने दो तुम कोरिया में हो तुम अभी वार में नहीं हो ये patient अभी भी बिलिव नहीं कर रहा होता किम फिर अपनी गन रख देता है और कहता है कि प्लीज अभी ये चाको निकाल लो ये patient शान तो हो रहा है ऐसा हो दिखाता है पर वो किम की गन ले लेता है वो अपने आपको मारने ही कोशिश करता है पर किम उसे बचा रहा होता है यहीं इनकी हाता बाई में गोली चल जाती है और जॉंग के कंदे पर लग जाती है इससे किम गन ले लेता है जॉंग को फिर होस्पिटल में एडमिट कर दिया जाता है इसके बाद हमें जो सब हाउस वाइफ सोती है यह बात करते हैं यहाँ पर एक वाइफ जो दिये यह हमेशा रूमर्स फिलवाती है यह कहती है कि मुझे यह चाइनीज वाइफ पसन नहीं आ रही जो रूड वेटरस होते है उसी तरह से मुझे यह लगती है यह स्पेशन ने गोली चलाई थी उसे अरेस कर लिया जाता है वुजीन इसके पास जाता है उसे बहुत मारता है किम वुजीन को बुलाता है उसे कहता है कि इसे इतना मानने कोई भी जरूद नहीं है वुजीन कहता है कि अगर तुम किसी को मारते हो तो बहुत सारी चीज़े तो भी मिल जाती है उजिन कहता है कि आपको इतना सारा ट्रबल उठाना पड़ा तो इसी वज़े से मैं उसे मार रहा था उसके वाइफ को वोली लगी है इसी इसे जादो कुछ फरक नहीं पड़ता यह सिर्किम को इंप्रेस करने के पीछे पड़ा होता है अब नेकसिन में हमें दिखता है कि जॉंग बेड़ पर होती है उसकी मदर उसे देखने के लिए आती है जॉंग अपनी मदर को कह रही होती है कि प्लीज फिर से मुझे मिलने के लिए मत आना इन दोनों की रिलेशन्शिप सही नहीं है वहाँ पर गिम भी आता है उसके लिए फूल लेकर आता है जॉंग जब फूल देखती है तो कहती है कि फूल मुर जा जाएंगे इसे पानी की जरूरत है वहाँ से फिर किम जाता है और डॉक्टर के पास आता है उसके पास एक बास लेता है उसमें पानी भरता है और कुछ न कुछ जुगाड करकर यह फूल उसके पास लेकर आता है किम फिर फेस से जॉंग के पास आता है उसने उसके लिए एक केक लाया होता है वह उसे खिराता है जॉंग की इरिंग गिर गई होती है ये किम के पास होती है ये उसे ला कर देता है ये खुद पहन नहीं सकती है तो इसे हो पहनाता है निगजीन जब आता है तो किम जॉंग के बारे में ही सोच रहा होता है इसे न्यूस मिलती है कि मुजिक रूम का जो ओनर है वो पकड़ा जा चुका है एक्च्चन में कमांडर इसकी जो वाइफ होती एंने dance lesson दे रहा होता है ये illegally ये सब कर रहा होता है तो इसे वो पकड़ लिते किम का ही फ्रेंड होता है तो किम इसे बचाने के लिए चला जाता है इस पर जो भी सब charges वगरा होते है इसको वो drop करवाने के लिए बोलता है Kim का junior भा होता है Kim जा रहा होता है तो वो कहता है कि तुम्हें भी नाचना पसन होगा Kim इस पर चीर जाता है उसके पास आता है और कहता है तुम क्या बोल रहे हो इस पर तुम ध्यान रखो Kim वान में बहुत ही dangerous था तो यह इससे डर जाता है Kim फिर उसके friend के साथ music room में आ जाता है यह तोनों बहुत चिल कर रहे होते हैं बाते कर रहे होते हैं Kim जब जो incident हो आता है उसके बारे में बुछता है Kim का friend Kim को कहता है कि dance करना यह एक अलग ही art है एक दूसरे में आप खुल मिल जाते हो और music के साथ नाचते हो हम जब dance करते हैं तो इससे बहुत ही खुशी होती है इसलिए मेरे पास मेरी सब clients आती है वो सिर्फ अपने आप के लिए आती है नेक्स दिन जब आता है तो Lee Soo Kim, Woojin और Jung यह दोनों families मिलकर picnic पर जाने वाले होते है यह जब वहाँ आते हैं तो Woojin Kim के जो war के किस्से थे इसके बारे में बात करने लग जाता है इससे वो बहुत impressed होता है तो इस details में समझा रहाता है Lee Soo के सुनना अच्छा नहीं लगता वो बहुत ही uncomfortable हो जाती है और वहाँ से चली जाती है Woojin भी toilet के लिए वहाँ से उठकर चला जाता है Kim और Jung यह दोनों अकेले होते है Kim Jong से कहता है कि weird है पर मुझे तुमसे पूछना है क्या तुम मेरे साथ dance पर आ सकती हो यह फिर मैरे सुचादा है और खेता है कि बहुत stupid है Jung कहती कि नहीं जब से तुम मेरे birds देखने के लिए आये थे और hospital में जब तुम मुझे मिलने के लिए आये थे तब से मैं तुमारे बारे में ही सोच रही हूँ तुम मेरा हाल देखने के लिए आये थे तो मुझे यह अच्छा लगा था किम बे केता है कि दिन बर मैं तुमारे बारे में ही सोचता रहता हूँ जॉंग को किम का lighter पसनाता है तो किम में यह lighter लेता है और जॉंग के पर्स में रख देता है इसके बहुत सारी dates बाज जाते हुए यह दोनों family हमें दिखती है और किम और जॉंग इन दोनों में एक टेंशन बढ़ता रहता है नेक्सिन में वुझे और किम यह दोनों music room में होते है यह जो music सुन रहते है इसे हुझे को बहुत ही जादा interest होता है यहाँ पर किम का एक friend आता है इसका नाम Hux होता है यह भी उसके साथ war में ही था इसे देखकर यह बहुत ही surprise होता है यह जो music room का owner है कि इमको हक्सु से जादा बात नहीं करने देता यह उसे एक कोने में लेकर जाता है नेक्सिन में हमें दिखता है कि जॉंग एक tailor के पास आई हुई है वो party में जा रहे होती है तो एक dress वो buy कर रही होती है यह tailor के थी है कि जो dress तुम buy कर रही हो यह बहुत गलत लगेगा जॉंग के थी है कि मेरे husband को इस तरह से dress चाहिए इसलिए मैं कर रही हूँ एक्चुल में जिस party में वुजिन और जॉंग जाने वाले होती है वो एक बड़ा commissioner आने वाल होता है वुजिन को अपने commissioner को impress करना होता है तो इसलिए वो जॉंग को इस तरह से dress बहनने के लिए बोलता है जब बारटी में पोशते है तो वुजिन का जो goal था यह success भी होल जाता है commissioner जॉंग को ही देखता रहता है commissioner कहता है कि जब मैं इतने beautiful lady देखता हो तो मेरा फिर से दिल धढ़ने लग जाता है यहाँ पर किम भी होता है और एक conversation हो सुन रहाता है commissioner फिर जॉंग के साथ dance करना चाता है वो किम को गाना लगाने के लिए बोलता है किम को बहुत ही jealous में सुसता है वो आपर दमाशा खड़ा करना चाता है वो pretend करता है कि वो बहुत ही drunk है पर commissioner मानता ने यह वो किम की चाल सक्सेस नहीं होने देता जब commissioner और जॉंग इन दोनों का dance खतम हो जाता है तो जॉंग किम के पीचे पीचे बात्रूम में आ जाती है जॉंग कहती है कि मैं तुम्हें ढोंड रही थी जॉंग उसे कहती है कि अभी अभी जो तुमने किया है क्या वो तुमने परपस से किया है जॉंग उसके पास आती है और दुने एक दूसरे को kiss कर लेते है अब यह फिर से housewife सिखाई गई है यह जॉंग के बारे में gossip कर रही होती है जॉंग के ट्रेस के बारे में वो बात चीत करती है वो कितनी घटिया है यह वो बात ही करती है इसके बाद जो rumors फैलाती है वो जॉंग के बारे में सब को कहती है वो कहती है कि जॉंग के मदर और फादर जो थे यह वार में थे वार के बाद यह refugee बन गए और यह Korea में आ गए यह माउंडन्स में रहते थे यही इसके जो फादर थे बहुत बिमार पढ़ गए और मर गए इसकी मदर इसे छोड़ कर चली गई थी यह तब छोटी ही थी इसकी मदर इनलो जो है इसने इसे काम पर रखा था इसकी हाउसमेड थी इसकी मदर इनलो ने फिर उसके बेटी की और जोग की इन दोनों के शादी करवा दी इसकी मदर इनलो इससे बहुत ही पसंद कहती है यह सब इने कह रही हुती है अब नेकसिन में म्यूजिक रूम में हमें किम दीखता है यह डांस कैसे करना है यह सिख रहा होता है म्यूजिक रूम का ओनर इसे ठीक से सिखा नहीं पा रहा होता तो वह हाकसू भी होता है हाकसू फिर इसे डांस कैसे करना है यह सिखा देता है इसे बोचता है क्या तुम पैर में हो, किम कहता है क्या ही इतना अभीस है, हकसु कहता है कि तुम्हारी लाइफ में मुझे excitement दिख रही है, यह अपने चिने मैं में दिखता है किम और जॉग अपने families के साथ फिर से dinner करे होते हैं, जब किम की wife और जॉग का husband यह दोनों वहाँ स जाधे, जोंग कीम की तारीफ करती है, और इसके बाद ये तोनों इंटिमेट हो जाते है। अब दिन रात किम उसके बारे में हैं सोचता रहता है.. किम को जोंग के साथ अकेला होना होता है, तो वह जीन को कही दूसरी शहर में कुछ दिनों के लिए भेज़ देता है। assignment पर वो जाने वाला है यह John को कहकर वो चला जाता है जब रात होती है तो Kim John के पास आता है Kim जब दर्वाजा कट कट आता है तो John कहती है कि मुझे नहीं लगता कि मुझे दर्वाजा open करना चाहिए वो दर्वाजा खोल कर पुछती है कि तुमने डिलिबरेटली किया है मिरे husband को तुमने दूर भेज़ दिया है वो कहती है कि हम जो यह सब कर रहे हैं यह मुझे गलत लग रहा है Kim फिर वहाँ से चला जाता है Kim music room में आता है और अपने friend के साथ बहुत पी रहा होता है उसका friend उसे पूछता है कि क्या हुआ है वो उसके साथ जो हो रहा है वो यह सब बदा देता है उसका friend उसे कहता है कि यह जो सब तुम कर रहे हो यह बहुत गलत है Kim इसकी मानना नहीं चाहता Kim ने अपने wife को भी दूर भेज़ दिया होता है Kim का birthday होने वाला होता है तो कुछ नेबर साथी है और उसे सूप देखा जाती है यही सूप लेकर फिर जोंग के पास आजाता है उसे कहता है कि मुझे पता है कल तुमारा birthday है हम यह दोनों मिलकर खा सकते है यह उसे कहता है कि मैं सो भी नहीं पा रहा सास भी नहीं ले पा रहा मुझे क्या हो रहा है कि समझ में नहीं आ रहा यह दोनों फिर सूप पीते है जॉंग के थी है कि तुमने मुझे जोसब कहा यह मैं भी महसूस कर रही हूँ इसके बाद हो उसे बेडरूम में लेकर आती है और यह दोनों इंटिमेट हो जाते है किम जॉंग को म्यूजिक रूम में लेकर आता है और यह दोनों डांस करते है यह बीच पर जाते है और दोनों बहुत ही खुश होते है किम जॉंग से बुशता है कि तुमारे अपने हस्बन के साथ रिलेशन्शिप कैसी है जॉंग कहती है कि यह बहुत ही छोड़ी थी तब से मैं इसके घर पर काम करती थी जब मैं 13 साल की थी तो मुझे यह एक रूम में लेकर गया था इसने मुझे पर रेप किया था जॉंग और उसके हस्बन की जो रिलेशन्शिप है कुछ भी सही नहीं है वो कुछ भी महसूस नहीं करवाती जब वो किम के साथ होती है तो वो पैर में होती है वो खेती है कि तुम ही हो जिससे मैंने पैर किया है किम को कॉल आता है उससे पता जलता है यně जौंक की चो मदर इंला है, यह हospinал में, जौंग फिर उसे हospinel में लेकर जाता है, यह कुछ ज़्यादा सिरिस बिमारी नी होती, जौंग फिर अपनी मदर को देखकर, वहाँ से जा रही होती है, तो उसके मदर इंला, उसे रोख लेती है, जॉंग की मदर इनला उसे कहती है कि मुझे पता है कि मेरा जो सन है यह सही आदमी नहीं है तुम में मेरी बेटी जैसी हो तुम पैर में हो यह मुझे पता है तुम यह जो सब कर रही हो इसे में तुम्हें रोकने वाली नहीं जॉंग की मदर इनलॉ ने उसे बच्पन से बलाए इसकी डॉर्टर की तरह होती है ये खुश रहे हैं ऐसा ही को चाहती है इसलिए इसको सपोर्ट हो करती है किम जॉंग को घर पर छोड़ने के लिए आता है जोंग उसे कहती है कि मदर इनलो को सब पता चल चुका है जब मैं मेरी मदर इनलो से मिली तब मुझे रियलाइज हुआ कि मैं जो सब कर रही हूँ ये गलत कर रही हूँ मैं अब तुमसे फिर से नहीं मिल सकते मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ पर एक गलत है मैं तुम्हें भोलने की अब कोशिश करूँगी तुम्हें भी यही ट्राय करना है किम यह इमेजिन नहीं कर पाता कि वो जॉंग की बिना रह सकता है वो बहुत डिस्टब हो जाता है उसे आइडिया आता है कि अगर उसने जॉंग के पदी को फ्रेम कर दिया और वो जेल में चला गया तो जॉंग के साथ हमेशा रह सकता है किम का फ्रेंड हाक सोजोता है यह illegal काम करता है इंपोर्ट एस्पोर्ट यह illegal तरीके से कर रहाता है तो इसकी मदद लेकर वो हुजीन को फ्रेम कर देता है हुजीन की मदर फिर कस्टडी में उसे मिलने के लिए आती है तो हुजीन कहता है कि मैंने यह सब नहीं किया इसकी मदर इसे बिलिव करती है जब यह जॉंग के पास होती है तो जॉंग को कहती है ये मुझे पता है कि मेरे सन नहीं ये नहीं किया वो जूट बोलता है ये भी मुझे पता है पर इस बार वो जूट नहीं बोल रहा तुमने ये सब करवाया है ये मुझे पता है तुम ये सब सही करोगी जोंग फिर कीम के पास आती है उसे अपने हस्बन की मदद करने के लिए कहती है नेक्स सीन में हाउस वाइफ जो दिये बात करी हुथी है जो अफा फैलवा थी है इससे हमें पता चलता है कि कीम का जो जॉब है वो अब स्टेड़ी नहीं रहा उसका जॉब जा सकता है उसे अंडर रिव्यू डाला गया है दूसरी हाउस वाइफ जो पूछती है कि ऐसा क्यों हुआ है वो तो बहुत अच्छा ओफिसर है तो यह कहती है कि वो मेडिकेशन पर था किम ने उजीन को बचा लिया है वो जीन कहता है कि किम कोई भी काम का नहीं है उसने मुझे जादा हल्प नहीं की थी जॉब जोंसे कहती है तो मैं उसके बारे में ऐसे बात नहीं करनी चाहिए जब घर पर आता है तो उसके वाइफव उसे ऐसे कॉंग्रेशिलेशन करती है क्योंकि आज उसका प्रोमोशन हो चुका है किम का जॉब अंडर रियू था तो उसके प्रोमोशन के लिए था अब वो अलग जगा जाने वाला है वहाँ इनके सब फ्रेंड्स आये होए होते है और यह सेलिब्रेशन कर रहे होते है यहाँ पर जॉब भी आये होती है जॉब बाहर बार भी को कर रहे होती है तो उसके पास कीम आ जाता है कीम उसे कहता है कि जहाँ मेरे ट्रांसफर हो रहा है वहाँ में वो जिन को भी ले कर जाओंगा यानि कि हम दोनों एक साथ रह सकते है चौंग कहती है कि उसके साथ नहीं जाने वाली किम फिर उस पर चीट जाता है कहता है तुम्हारे बिना में नहीं रह सकता तुमने जिस तरह से मुझे भुला दिया है वैसे में तुम्हें नहीं भुला सकता चौंग फिर उसे जटक कर अंदर आ जाती है उसके पीचे पीचे कीम भी अंदर आता है और ये पूरा तमाशा खड़ा कर देता है इसी डिनर में उसे न्यूज मिलती है कि वो फादर बनने वाला है उसके वाइफ और जो वो ट्राय कर रहे थे एक फैमिली के लिए वो फैमिली अब उसे मिलने वाली है पर इस सब को उसने तैसनेस कर दिया है इसके बाद किम के जो फादर इनला होते है इनके साथ वो बेठा हुँ होता है किम ने जो भी किया था इसके वज़े से इसका प्रमोशन चला गया है इसके father-in-law से कहते हैं कि तुम फिर से जंग में चले जाओ तुम वहाँ जाकर एक दो साल रहोगे अपने आप पर reflect करने का तुम्हे समय मिलेगा ये भी इस पर बहुती चिड़ गए होते है कहते हैं कि तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरी बेटी भी pregnant है इसे इस situation का बहुती बुरा लग रहा होता है फिर भी अपने सनिन लोग को और एक chance वो दे रहा होता है अब जब किम चला जाने वाला है तो जॉंग के पास आता है वो कहता है कि तुमारे husband से मुझे apologize करना है जॉंग कहती है कि वो अब यहाँ नहीं रहना वो सीगल चला गया है जॉंग और वो अब एक दुसरे के साथ नहीं रहना चाते कि मुझे कहता है कि मुझे वियतनाम जा रहा हूँ तुम भे मेरे साथ चल सकती हो वो उसे बुछता है कि क्या तुम मुझे अभी भी प्यार करती हो वो कुछ भी बोलती नहीं तो यह कहता है कि मैं तुम से बहुत ही प्यार करता हूँ अगर तुम्हें वियतनाम नहीं आना तो उसके पास ही थाइलेंड है वहाँ हम रह सकते हैं जिन सबसे हम दूर जा सकते हैं एक नई लाइफ स्टार्ट कर सकते हैं जौंग एथी है मैं अभी भी मैरीड हूँ मैं यह सब छोड़कर मेरी लाइफ छोड़कर तुम्हारे पीछे नहीं आ सकती है किम कहता है यह तुम्हारे बिना मैं जी नहीं सकता मैं सफोकेट हो रहा हूँ इसे जो दर्द है वो अब ज़ादा ही मेसुस हो रहा है वो अपनी गन लेता है और अपने हाट पर रखता है और गोली शूट करता है निक्सिन में हाउस वाइब सी जो conversation है इससे में पता चलता है कि किम बग चुका है जो गोली लगी थी इसके हाट के पास से चली गई थी इसके बाद दो साल गुज़र जाते है जॉंग एक पार्टी में होती है उससे नीचे बुलवाया जाता है कुछ आर्मी के ओफिसर्स वहाँ आयो होते है ये फिर उसे message देते है कि किम वार में मर चुका है किम वाँ ओफिसर की तरह नहीं गया था आर्मी के जो सब लोग थे उन्हें वार में वहाँ जाकर वो हेल्प कर रहा था वो अगर वहाँ ओफिसर होता तो बच जाता पर उसे बचना नहीं था वो लटते लटते ही मर गया था किम का नाम भी इन लोगों को पता नहीं था किम मरने के बाद इसके पॉकिट जब इन्होंने चेक की है तो उसमें जॉंग और किम इन दोनों के फोटो थी इसके बाद वो जॉंग को ट्रैक करते करते यहां तक आ चुके है जॉंग ने किम को पताया था कि उसे कभी भूलना नहीं है किम ने अपना वादा निभाया था चॉंग की उनिस मिलती है तो फुट फुट कर रोने लग जाती है यहां मूवी खतम हो जाती है पर अगर हम कैरेक्टर के बारे में सोचे तो किम डिस्टब था जब वो वार में गया था बहुत सारे लोगों को उसने मारा था तो इससे वो सही से जी नहीं पा रहा था उसके पास सब कुछ था उसकी वाइफ थी और उसे लास में पता चला था कि उसे बच्चा पे होने वाला था उसे बहुत सारे चांसेस मिले थे कि अपने life को वो सही कर सकता था जो एक कर रहा था एक गलत कर रहा था उसके friend ने भी उसे बताया था कि यह गलत है पर यह मानने ने वाला था John के साथ जब वो था तब उसे comfort मिल रहा था इसी comfort के लिए उसे अफसेश्ज हो चुका था अगर आप अपना comfort किसी दुसरे आद में ढूंडते हो तो यही अपनी life बरबाद करते हो आप भी खुद को खुश रख सकते हो किसी और पर अपनी खुशी के लिए डिपेंड होना यह बहुत गलत है किम ने last में एक तरह की खुद खुशी ही कर ली अब अगर हम जॉंग के पैर में सुचे तो उसका पती भी सही नहीं था उसे वाइलेट करने वाला जो कुनेगार था उससे उसकी शादी करवा दी गई थी जॉंग ने कभी पैर महसूस नहीं किया था इसी वज़े से किम के पैर में उपड़ गई थी इसके बाद उसे रियलाइज हुआ कि वो जो कर रही है ये गलत कर रही है ये उसने सुधा नहीं कोशिश की पर किम तब तक बहुत ही अफसेस्ट हो चुका था इस मुवी में हमें गलत रिलेशन्शिप की ट्रैजेडी दिखाई की है ये हम आज का वीडियो खतम करते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसी मुवीज लेकर आता रहे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्रेब कर दीजे बेल नोटिफेशन आइकोन में दमाना मत भूलें ये आपको सब मुवीज मिलती रहे हम फिर से मुलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये